हेलो दोस्तों, welcome to cyber tech और मैं हूं आपका दोस्त ejaj shah. Friends, crypto currency market के अंदर एक बहुत बड़ा डिप यहां पर आ गया है और आप सोच रहे होंगे कि यार ये वाकई कोई बहुत बड़ा डिप है। अगर इसकी प्राइस को, क्रिप्टो करेंसी मार्केट की प्राइसेस को आप एनालाइज करें कि बढ़ी किस तरह से हैं और फिर उसके कंपैरिजन में अगर इस क्रैश को देखें तो कुछ भी नहीं है। लेकिन फिर भी अपनी जस्ट कल की ही वीडियो के अंदर दोस्तों फियर एंड ग्रीड इंडेक्स का चार्ट जो है वो दिखाने के बाद, उसका जो मीटर है, उसको नापने का जो मीटर है वो दिखाने के बाद मैंने आपको कहा था कि यहाँ से मार्केट के क्रैश होने के अच्छे खासे चांस हैं, यहाँ पर जो है वो करेक्शन एक अच्छी खासी हो सकती है, because वो 90% पर पहुंच चुका था, मतलब 90 पर पहुंच चुका था। आप खुद अंदाज़ा लगाएं, कोई चीज़ 100 पर जाने के बाद तो भैया वो वापस ही आती है या फिर वहाँ से चीज़ जो है बलना शुरू हो जाती है। तो इसलिए कल मैंने आपको यही कहा था और वो कुछ जो है वो मार्केट के अंदर हुआ भी है। लेकिन ये आगे कितना चल सकता है और आगे जो है वो बिटकॉइन का प्राइस या बाकी जो क्रिप्टो करेंसीज हैं, स्पेशली Shiba Inu का प्राइस कहाँ तक जा सकता है, नीचे कहाँ तक जा सकता है और ऊपर कहाँ तक जा सकता है, और ये जो क्रैश है वो कितने दिन तक पॉसिबली चल सकता है, तो ये कितनी सारी इन्फॉर्मेशन आपको एक ही वीडियो के अंदर मिल जाएगी। अगर आप वीडियो को ये सिर्फ 10 मिनट यहाँ पर देंगे तो बहुत सारी चीज़ें जो वो आपका माइंड जो है वो यहाँ पर क्लियर हो जाएगा। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें आपको यहाँ पर पता चल जाएंगी। इसलिए आपसे मतलब यही रिक्वेस्ट है कि वीडियो को देखना कंटिन्यू कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना मत भूला करें, बहुत सारे दोस्त भूल जाते हैं, जस्ट एक क्लिक ही भैया करना होता है, वो कर दिया करें। चैनल को बहुत सारे दोस्तों ने सब्सक्राइब अभी तक नहीं किया हुआ, तो आपसे ये उम्मीद नहीं है कि आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब ना किया हुआ हो और अभी भी ना करें तो अभी ज़रूर कर दीजिएगा। कमेंट करना मत भूलिएगा, मुझे ज़रूर बता दिया करें कि आपको मेरे वीडियोज़ जो है वो स्पेशली कैसे लग रहे हैं और टॉपिक्स अगर आप कोई सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। अपने टॉपिक पर चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों सबसे पहले ले लेते हैं कि Shiba Inu का जो प्राइस है वो कहाँ तक चल रहा है और वो चल रहा है दोस्तों zero point four time zero two nine one two पर। ये एक डेढ़ महीने की पहली बात, मतलब पहले की ही बात है कि जो है वो 0.5 टाइम ज़ीरो और समथिंग पर Shiba Inu का प्राइस चल रहा होता था। यहाँ पर एक और ज़ीरो जो वो किल हो चुका है। एक ज़ीरो किल होने के लिए हम बड़ा परेशान होते हैं, लेकिन उससे मतलब कहीं तक जो है वो प्राइस बढ़ भी चुका है। लेकिन कल के क्रैश के बाद अच्छा खासा प्राइस डाउन आया हुआ है। तो बिटकॉइन का प्राइस भी अगर हम यहाँ पर देखें तो मतलब पिछले 24 आवर के अंदर 4.69% डाउन आया। इथेरियम का प्राइस जो वो भी पिछले 24 आवर के अंदर 4.95% डाउन आया, जबकि सेम टाइम पर XRP को हम देखें तो 6 पॉइंट समथिंग। फिर अगर आप आ जाएं डॉज कॉइन पर तो 7.65% डाउन है पिछले 24 आवर के अंदर, जबकि दोस्तों एवलांच जो है वो यहाँ पर पिछले 24 आवर के अंदर 3.30% ऊपर है। ठीक है, एवलांच और सोलाना जो है उन्होंने यहाँ पर अच्छा प्रोग्रेस इस बेयर मार्केट के अंदर, मतलब बेयर मार्केट तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन कल के क्रैश के अंदर 24 आवर की करेक्शन के अंदर भी यहाँ पर अच्छा खासा जो है उन्होंने प्रोग्रेस दिखाई। आल्दो आल्दो के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर दोस्तों ट्रोन कॉइन जो है वो भी करेक्शन किया है और 6.49 परसेंट इसकी प्राइस भी डाउन आई है, आल्दो के सेवन डेज के अंदर 41 परसेंट इसका प्राइस बढ़ा हुआ है। यहाँ पर दोस्तों मतलब मेरा ख्याल है कि टोन कॉइन के अंदर आपको एक रैपिड जो प्रॉफिट्स हैं वो बनाने के चांसेस मिल रहे हैं। मतलब यहाँ पर चांस हैं कि आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट्स करें और जो है वो जैसे ही थोड़ा ये करेक्शन पूरी होती है तो वापस इसका प्राइस पॉसिबली साढ़े चार पाँच डॉलर तक चला जाएगा और आप यहाँ से जो है वो प्रॉफिट्स बना सकते हैं। अगर और भी सस्ते में मिल जाता है तो और भी अच्छी बात है। उसके लिए तरीका यह है कि आप डॉलर कास्ट एवरेज करें, ठीक है। लेकिन एट द सेम टाइम दोस्तों हम अगर Shiba Inu को देखें तो पिछले 24 आवर के अंदर 10.68% डाउन गया है और इस तरह के जो और कॉइन है पेपे और फ्लोकी वगैरह वो भी 8 टू 9 एंड 10 परसेंट तक डाउन गए हैं, लेकिन बाकी सारे कॉइन जो है वो 6 परसेंट सात परसेंट आठ परसेंट तक डाउन गए हैं। तो हम यहाँ पर बात कर रहे थे Shiba Inu की। मैं एक्चुअली आपको मतलब कंपेयर करके दिखाना चाह रहा था कि परसेंटेज वाइज बाकी कॉइन्स में और Shiba Inu में कितना डिफरेंस है डाउन आने के हिसाब से, ठीक है। तो वो आपको यहाँ पर पता चल गया। अब बात है कि Shiba Inu का जो प्राइस है वो क्या किस तरह से एक्शन ले सकता है और कहाँ तक नीचे आ सकता है, कहाँ तक ऊपर जा सकता है, वो मैं आपको चार्ट पर लेकर जो है वो जाकर समझाऊंगा। लेकिन यहाँ पर दोस्तों Shiba Inu's bone on the rise, will Binance listing propel prices even higher. तो बात यह है कि बोन को यहाँ पर जो ट्रैक्शन मिल रहा है Binance की स्पेशली अनाउंसमेंट के बाद, जब उन्होंने कहा कि हम इसको लिस्ट कर सकते हैं और वोटिंग का सिस्टम को यहाँ पर जो वो अनाउंस कर दिया कि कम्युनिटी वोट करे कि हम किस कॉइन को यहाँ पर अपने पास लिस्ट करें। जिसको लिस्ट नहीं भी किया, थोड़ी बात मेरी समझने की कोशिश किया, जिसको लिस्ट नहीं भी किया फिलहाल के लिए उसको इंट्रोड्यूस ज़रूर करा दिया है एक बहुत बड़ी कम्युनिटी ने, क्योंकि Binance के फॉलोअर्स बहुत ज़्यादा हैं, Binance के यूज़र बेस जो है वो बहुत ज़्यादा है, तो उनको इंट्रोड्यूस ज़रूर बोन को करवा दिया गया है। लेकिन उनके पैसे Binance पर जो है वो बोन पर तभी लगेंगे जब वो Binance पर आ जाएगा। फिलहाल के लिए इंट्रोडक्शन ज़रूर हुआ है, आगे किसी भी वक्त इसकी जो लिस्टिंग है दोस्तों पॉसिबली हो सकती है। और अब यहाँ पर जो बात है कि अगर लिस्टिंग Binance पर हो सकती है तो इसका प्राइस जो है वो बोन का कहाँ तक जा सकता है। देखिए बोन को हम Shiba Inu से अलग करके नहीं दे सकते और Shiba Inu को हम बोन से अलग करके अब नहीं देख सकते, दोनों एक दूसरे के साथ कनेक्टेड हो चुके हैं, ठीक है। तो यहाँ पर बोन से भी एक ज़बरदस्त चांस आपके पास मौजूद है। बोन का प्राइस इस वक्त ऑलमोस्ट कोई 90 सेंट तक चल रहा है, ठीक है, 90 सेंट तक चल रहा है। लेकिन कॉइन कॉडेक्स और इस तरह के और जो प्रेडिक्शंस करने वाले प्लेटफॉर्म्स हैं, अकॉर्डिंग टू देम मतलब कि इसका जो प्राइस है दोस्तों वो तीन से पाँच डॉलर तक इसी अप्रैल के अंदर पॉसिबली जा सकता है। तो चांस यहाँ पर है कि आप यहाँ से भी मतलब टू एक्स थ्री एक्स करके जो है वो पैसे यहाँ पर बना सके, मतलब आपके पैसे डबल से ट्रिपल पॉसिबली हो सकते हैं और उसका प्राइस जो है वो चार पाँच डॉलर तक पॉसिबली जा सकता है। अगर दोस्तों Binance पर इसकी लिस्टिंग हो जाती है तो मतलब मेरा ख्याल है कि और भी प्राइस अच्छा खासा पंप कर सकता है। पॉसिबली शॉर्ट टर्म में ना करे लेकिन लॉन्ग टर्म में एक बहुत बड़ा पंप जो है वो बोन कर सकता है, क्योंकि ये एक ब्लॉकचेन का अब नेटिव टोकन भी बन चुका है, एक ज़बरदस्त इकोसिस्टम का टोकन भी है और ये सपोर्ट करेगा at the end of the day Shiba Inu को भी। अच्छा, उसके बाद Shiba Inu पर बात चल रही है मार्केट के अंदर, बहुत बड़े एनालिस्ट जो है वो डिफरेंट किस्म की बातें कर रहे हैं। एक डिबेट चल रही है कि Shiba Inu की प्राइस के अंदर ये जो सर्ज आया था तो क्या ये बबल जो है वो बना था और ये ब्रस्ट हो चुका है या नहीं, ठीक है। एक्चुअली हुआ ये था कि 0.4 टाइम 04645 पर Shiba Inu का प्राइस जो है वो चला गया, ठीक, और अच्छा खासा तकरीबन कोई ढाई से तीन सौ परसेंट इसका प्राइस उस हिसाब से बढ़ा। लेकिन उसके बाद से प्राइस डाउन आया और 0.4 टाइम 03 पर जो है वो आकर रुका और फिर 35 और 3 पर चलता रहा। उसके बाद से स्लाइड डाउन हो गया और 3 का जो रेजिस्टेंस है उसको भी, सॉरी सपोर्ट जो है वो उसको तोड़कर नीचे आ चुका। कल की जो मतलब क्रैश था, हल्का एक क्रैश था, उसमें Shiba Inu का प्राइस 10% ऑलमोस्ट कोई डाउन आया। तो क्या ये बबल जो है वो ब्रस्ट हो चुका है या फिर इस बबल में और भी हवा अभी भरनी है? So that is a big question, ठीक है, जो कि टॉक ऑफ the town है कि चल रहा है भैया क्या हो सकता है। uh, मैं अपना ओपिनियन यहाँ पर दोस्तों आपको देता हूँ, ये बबल जो है वो सिर्फ Shiba Inu में तो भरना नहीं है और मतलब हवा जो है वो सिर्फ Shiba Inu में भरी नहीं है। ओवरऑल क्रिप्टो करेंसी मार्केट के अंदर पैसे आए हैं और Shiba Inu के अंदर भी पैसे आए हैं। तो अब इसको हम रिलेट करके देख सकते हैं बाकी क्रिप्टो करेंसी मार्केट के हिसाब से, मतलब उसके साथ कनेक्ट करके देख सकते हैं। पेपे कॉइन कहाँ पहुँच गया, फ्लोकी कहाँ पहुँच गया और बाकी और जो कॉइन थे, for example baby Doge coin को देख लें आप, तो फिर सोलाना को देखें, एवैक्स को देखें, बीएनबी को देखें, इथेरियम, फिर भी मतलब बिटकॉइन और डिफरेंट और कॉइन, ठीक है, इस तरह से बढ़ते जा रहे हैं। उस हिसाब से अकॉर्डिंगली जो है वो Shiba Inu बढ़ा है। तो मार्केट से हम यही एक्सपेक्टेशंस भी लगाते हैं एट द सेम टाइम कि आगे अगर मार्केट इस तरह से ही बिहेव करता है, मार्केट में ये बुल रन जो है वो ऐसे ही कंटिन्यू रहता है, तो हम जब बात करते हैं कि बोन का प्राइस है वो अप्रैल के एंड तक तीन डॉलर या ढाई तीन डॉलर तक जा सकता है, तो पॉसिबली Shiba Inu का प्राइस जो है वो zero point four time zero four six four five पर वापस जा सकता है, नंबर वन। नंबर टू ये है कि लॉन्ग टर्म में बुल रन के अंदर अपने ऑल टाइम हाई तक पहुंच सकता है, ठीक है, मतलब कम से कम ये हो, और फिर अगर ये नहीं होता, ठीक है, तो उससे भी ऊपर चला जा सकता है। ये जो पोटेंशियल है Shiba Inu की कॉइन के अंदर, इसके इकोसिस्टम के अंदर ज़रूर दोस्तों मौजूद है। जैसे मैंने कहा कि डिफरेंट एनालिस्ट जो है वो डिफरेंट तरह की बातें कर रहे हैं, तो बहुत सारे एनालिस्ट ऐसी बातें कर रहे हैं जैसी मैं आपका भाई एनालाइज कर रहा है, ठीक है। अच्छा दोस्तों, यहाँ पर अब ये मैंने चार्ट जो आपके सामने खोला हुआ है ये बिटकॉइन का चार्ट है। तो बिटकॉइन के अंदर क्या एक मार्केट का जो मूव है वो बाकायदा तौर पर पैदा हो चुका है, अब एक अच्छी खासी यहाँ पर करेक्शन होनी है या ये जस्ट इस तरह का की एक कैंडल बनी है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। सो, मेरा ओपिनियन ये है कि मार्केट के अंदर एक ड्रिप जो है वो शुरू हो चुका है, ठीक है। ये बाकायदा तौर पर यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये जो पैटर्न यहाँ पर बन रहा है ये हमें यही बता रहा है। यहाँ पर अगर हम देखें तो वॉल्यूम बाकायदा जो है वो टूटता हुआ या कम होता हुआ नज़र आया। यहाँ पर बाकायदा तौर पर अपना पूरा जोर लगाया है बायर्स ने, उसके बाद से जो है वो प्राइस डाउन आया। आल दो कि यहाँ से ये जो आ, मतलब मूविंग एवरेज बनी हुई है, रखी हुई है मैंने, इससे ऊपर ही रहा है प्राइस या ऊपर ही क्लोज हो रहा है, हो सकता है, लेकिन फिर भी मतलब चांस है कि यहाँ से नेक्स्ट जो दोस्तों डे है और भी डाउन प्राइस आ जाए। और ये प्राइस दोस्तों पॉसिबली मतलब अकॉर्डिंग टू सम एनालिस्ट ये price sixty sixty three thousand dollar तक जा सकता है नंबर वन, उसके बाद फिफ्टी थ्री थाउजेंड डॉलर तक भी जा सकता है। इतनी बड़ी करेक्शंस पॉसिबली हो सकती हैं। अगर आप यहाँ पर ट्रेड्स लगा रहे हैं तो देखभाल कर लगाइएगा। अच्छा, यही जो चीज़ है ये Shiba INU की प्राइस पर भी दोस्तों असरअंदाज होने वाली है, ठीक है। ये नहीं है कि Shiba INU का प्राइस कोई अलग से बिहेव करेगा। यहाँ पर देखें तो ये कैंडल्स जो है वो बाकायदा तौर पर मतलब अपने कम वॉल्यूम वाली बनी, ठीक है ना, बायर्स ना सेलर्स अपना पूरा जोर लगा लगा कर जो है वो बीच में ही प्राइस को छोड़ रहे थे, लेकिन ये यहाँ से डाउन लेकर आ गए। The difference between Shiba Inu and Bitcoin is, ये थोड़ा मेरी बात को समझिएगा दोस्तों। यहाँ पर आप अगर देखें तो मतलब आपको ये जो मेरी चार मूविंग एवरेजेस लगाई हुई हैं उनमें सेकंड वाली को क्रॉस करके प्राइस जो वो नीचे आया हुआ है Shiba INU का, ठीक है। ये स्ट्रेंथ बता रहा हूँ difference between Shiba Inu and Bitcoin, ठीक है। ये मेरा मेरी बात को समझिएगा, मैं कंपेयर कर रहा हूँ। वंस अगेन ये हम आ गए बीटीसी की जो बीटीसी का जो चार्ट है उस पर, यहाँ पर देखें तो ऊपर ही क्लोज हो रहा है, तो BTC seems to be more bullish than Shiba Inu यहाँ पर, ठीक। ये हमें समझना होगा, डिफरेंस तो है भैया, ठीक। यहाँ पर प्राइस डाउन आ रहा है, अब ये यहाँ से नीचे रहेगा, लेकिन मेरा ख्याल है कि इसकी जो नेक्स्ट जो सपोर्ट बन रही है वो 0.4 टाइम 022 पर बन रही है, तो यहाँ पर आने के जो चांस हैं Shiba INU की प्राइस के अच्छे खासे अभी भी रहते हैं। अगर आप अपनी ट्रेड्स यहाँ पर लगाना चाहते हैं या लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट्स करना चाहते हैं तो मेरा ख्याल है कि आपको वेट करना चाहिए। ये प्राइस यहाँ पर एक अच्छी खासी करेक्शन लेने वाला है। अच्छा, ये बात समझ लें, मतलब और भी सिंप्लिसिटी के साथ मैं आपको बता देता हूँ कि ये जो पूरी कैंडल है इसकी करेक्शन कम से कम होने वाली है, कम से कम इसकी करेक्शन होने वाली है। अच्छा, ये यहाँ पर मतलब और भी कैंडल्स बनी थी, इसको छोड़ देता हूँ फ़िलहाल के लिए, ये बाद में देखेंगे कि इसके बाद प्राइस किस तरह से मूव करता है। लेकिन ये कैंडल पूरी I hope <laughs> कि करेक्शन जो है वो हो जाएगी, ठीक है। होप तो ये है कि इसके बाद जो है वो प्राइस ऊपर जाए ताकि ये करेक्शन और भी स्ट्रांग होकर जो है प्राइस जो मूवमेंट है और भी स्ट्रांग होकर ऊपर चला जाए। तो यही है कि आपको किस तरह से ट्रेड्स लगानी है और आपको लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म में के लिए जो है वो यहाँ पर किस तरह से सोचना है मार्केट्स के अंदर से। मेरा अपना ख्याल ये है कि एक अच्छी खासी करेक्शन मार्केट के अंदर होगी और उसके बाद वंस अगेन हम प्राइस को ऊपर लेकर जाएंगे। जैसे ही अप्रैल नज़दीक आएगा, यहाँ पर जो है वो हाल्विंग को लेकर बड़ी क्यूरियोसिटी मार्केट के अंदर है, उसके बाद से वंस अगेन हमें यहाँ पर प्राइसेस ऊपर लेकर जाते हुए नज़र आएंगे। लेकिन दोस्तों ये जो बुल रन है ये 2025 तक मेरा ख्याल है चलने वाला है। 2020 के अंदर थोड़ा बात को समझिएगा, 2020 के अंदर होनी थी हाल्विंग, लेकिन मार्केट्स जो है वो अपने ऑल टाइम हाइज पर गए 2021 के दिसंबर तक। तो यहाँ पर एक इस तरह की रैली पॉसिबल हिस्टोरिकली अगर हम देखें तो बन सकती है, सिर्फ 2024 नहीं है, 2025 के एंड तक पॉसिबली जा सकता है ये बुल रन।
उस हिसाब से हमें यहाँ पर डिप्स भी देखने को मिलेंगे और बुलरन भी देखने को मिलेंगे। डिफरेंट अपॉर्चुनिटीज़ आपके पास आएंगी कि आप यहाँ पर पैसे लगाएं। सिर्फ ये नहीं है कि अभी मौका है और ये गया तो कभी नहीं मिलेगा, ये मेरी बात समझिएगा। यहाँ पर आपको इस तरह के और भी मौके मिलते रहेंगे, प्राइस नीचे भी आते रहेंगे और वहाँ से आप इसको डिप्स को बाय करते रहेंगे तो आप ज़्यादा प्रॉफिट्स यहाँ पर बना सकेंगे। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव हुआ होगा और यहाँ पर आपको ज़रूर पसंद आया होगा। लाइक भी आपने कर दिया होगा, कमेंट भी कर दिया होगा, सब्सक्राइब भी कर दिया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।